Today's topic structure and construction of cassette. जो आज का हमारा पॉइंट रहेगा वह हमारा रहेगा radiographic कैसेट के स्ट्रक्चर और उसके साथ कंस्ट्रक्शन। फोर पॉइंट है, एक एक पॉइंट करके समझेंगे और इसके साथ इमेज के थ्रू भी समझेंगे। फर्स्ट पॉइंट है mainly consist of front and back hinge together at one edge. जो आपका radiographic कैसेट होता है, इसका फ्रंट पार्ट और इसका बैक पार्ट ये एक किनारे से एक तरफ से अटैच होते हैं। अगर हम इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल लें तो इसका सबसे बेस्ट एग्जांपल है आपकी बुक या कोई भी नोटबुक आप देखेंगे तो वह क्या होता है, आपका फ्रंट साइड और बैक साइड एक तरफ से अटैच होते हैं, एक तरफ से क्लोज होते हैं, हिंज से आपका फिक्स होता है और उसके साथ साथ दूसरी साइड से पूरा ओपन रहता है। वही आपका radiographic कैसेट में भी होता है। Then जो कैसेट फ्रंट होना चाहिए यह हमेशा लो एटॉमिक नंबर का होना चाहिए, जिससे कि ज़्यादा एक्सरे पास हो सके, और इसके साथ जो ये लो एटॉमिक नंबर होता है ये पेशेंट डोज को रिड्यूस करता है। अब रेडियोग्राफिक जो कैसेट होती है, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में अब तक पांच टॉपिक एक एक करके समझाया है, उसमें सब समझा रहे हैं, तो radiographic कैसेट के अंदर में दो इंटेंसिफाई स्क्रीन लगाई जाती है। जो आपकी फ्रंट इंटेंसिफाई स्क्रीन होती है यह होती है आपकी टू एम एम की। कैसेट का जो फ्रंट होता है यह आपका ट्रांस रेडिएशन होता है और इसके साथ साथ ये आज जैसे बुक में पढ़ेंगे तो ये एल्युमिनियम का बना होता है, लेकिन आज के टाइम में कार्बन हो गया, फाइबर हो गया, इन सब के बनाए जा रहे हैं। अब जो कार्बन का एटॉमिक नंबर होता है वह सबसे लो होता है, जैसे कि हम जानते हैं कार्बन का एटॉमिक नंबर सिक्स होता है। अब अगर बात करें जो आपका कैसेट का फ्रंट होता है, इसे हमेशा हम कैसेट वॉल भी कहते हैं। आपके कैसेट के सामने फ्रंट स्क्रीन के सामने आपके एक शॉर्ट लीड ब्लॉकर का यूज करा जाता है जो पेशेंट आइडेंटिफिकेशन के लिए होता है। अगर हम बैक साइड की बात करें, कैसेट का बैक होता है यह हमेशा हाई एटॉमिक नंबर से बनाया जाता है, जो कि क्या करता है, जो आपकी बैक स्कैटर होती है रेडिएशन उसे ये क्या करता है, रेड्यूस करता है। ओके, अब अगर हम बात करें जो बैक आईएस स्क्रीन होती है, इसकी जो थिकनेस होती है ये सिक्स एम एम की होती है। इसके साथ साथ प्रेशर पैड्स का यूज करा जाता है किसके लिए, जो आपकी एक्सरे फिल्म है और जो आपकी आईएस स्क्रीन है इसमें गुड कॉन्टैक्ट बना रहे। तो ये फोर पॉइंट है। पहला पॉइंट एक बेस्ट एग्जाम्पल बुक है। दूसरा पॉइंट, कैसेट का फ्रंट हमेशा लो एटॉमिक नंबर का होना चाहिए, जैसे कि आपका कार्बन हो गया, कार्बन का सबसे एटॉमिक नंबर लो होता है, सिक्स होता है, और इसमें जो फ्रंट इंटेंसिफाई स्क्रीन होती है ये टू एम एम की होती है। जो कैसेट का फ्रंट पार्ट होता है इसे कैसेट वॉल भी कहते हैं। इसमें एक लीड ब्लॉकर का यूज करा जाता है जो आपका पेशेंट आइडेंटिफिकेशन के लिए होता है। कैसेट का बैक साइड हमेशा हाई एटॉमिक नंबर का होता है जो लेड का बना होता है। अब जो लेड का एटॉमिक नंबर होता है वह होता है 82। अब यहाँ पे देखेंगे डिफरेंस, जो कार्बन का सिक्स और जो आपका लेड का है वह है आपका 82। अब इसके साथ इमेज में समझते हैं। यहाँ पे आपकी इमेज है।
अब इमेज में देखेंगे, ये तो हो गया आपका फ्रंट साइड, ये हो गया आपका बैक साइड। अब ये हिंज हो गया, जैसे कि हमने अभी एक बुक का एग्जाम्पल दिए थे, एक तरफ से अटैच है और दूसरी साइड से पूरा ओपन है। यहाँ पे हो गया प्रेशर पैड, ये हो गया एक फ्रंट इंटेंसिफाई स्क्रीन। अभी लास्ट स्लाइड में हमने जो लीड ब्लॉकर के लिए करे थे, जो पेशेंट आइडेंटिफिकेशन के लिए होता है, और यहाँ पे होता है lead blocker, intensify screen back, ये होता है लेड फॉइल। और यहाँ पे अगर पूरा इमेज में देखेंगे, लेड ब्लॉकर, इसके साथ फ्रंट इंटेंसिफाई स्क्रीन, इसके साथ बैक इंटेंसिफाई स्क्रीन, इसके साथ ये हिंज हो गया, इसके साथ फोम प्रेशर पैड हो गया, ये लेड फॉइल हो गया। जो ये हिंज का पॉइंट है, या हम बोले कैसेट का बैक साइड हो गया, कैसेट का फ्रंट साइड हो गया, ये एक एक करके स्लाइड आने वाले टाइम में लाएंगे, उसमें एक एक करके डीपली इसके बारे में डिस्कस करेंगे। सो, जो आज का हमारा पॉइंट था उसमें हमने स्ट्रक्चर के चार पांच पॉइंट समझाए, उसके साथ कुछ एडवांस और उसके साथ इमेज के थ्रू हमने इसमें क्लियर करा। यहाँ पे एक क्वेश्चन और आ सकता है, जो ये कैसेट का फ्रंट पार्ट है ये क्या होता है, जो इसका जैसे कार्बन का जो बना, इसके एडवांटेज होते हैं, जैसे स्ट्रॉन्ग होता है, लाइट वेट होता है, ये सब और भी एडवांटेज होते हैं जो हम आने वाले टाइम में वीडियो में समझेंगे। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। मिलते हैं एक नए वीडियो में। जय हिंद।